हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। आज के वीडियो में हम मोस्ट इंपोर्टेंट रासायनिक अभिक्रियाओं के बारे में जानेंगे। ये रासायनिक अभिक्रियाएं प्रत्येक वर्ष एग्जामिनेशन में पूछी जाती हैं और इस वर्ष भी ये रासायनिक अभिक्रिया जरूर रिपीट करेंगी। आपको वीडियो में अंत तक बने रहना है। बहुत ही आसान तरीके से आपको ये सारी रासायनिक अभिक्रियाएं हम बता देंगे। तो यहाँ पर यूपी बोर्ड के जितने भी स्टूडेंट हैं जो क्लास ट्वेल्व में पढ़ रहे हैं, ये रासायनिक अभिक्रियाएं एक बार जरूर देखें और देख करके एग्जामिनेशन में जाएं, क्योंकि ये रासायनिक अभिक्रियाएं जरूर आएंगी। यहां पर हम प्रमुख रासायनिक अभिक्रियाओं के बारे में बात करेंगे। प्रमुख रासायनिक अभिक्रियाओं में यदि रासायनिक अभिक्रिया की बात होती है तो हमारे दिमाग में चलता है कि एग्जामिनेशन में कुछ ऐसे क्वेश्चन हैं जो पूछे जाते हैं। सबसे पहली बात कि क्या होता है जब, क्या होता है जब, यानी कि रासायनिक समीकरण दीजिए, इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और दूसरी बात, कैसे प्राप्त करेंगे, कैसे प्राप्त करेंगे, इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्या होता है जब, कैसे प्राप्त करेंगे। और मोस्ट इंपॉर्टेंट नेम रिएक्शन जो है एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं कि आप इसे कैसे प्राप्त करेंगे या क्या होता है जब, यानी कि कुछ चीजें देगा और उसके बाद क्या होगा आपको बताना है। और ये अभिक्रियाएं हमारे सामने हैं, जो कि पहली अभिक्रिया है वुर्ट्ज़ फिटिग अभिक्रिया, दूसरी है हैलोफॉर्म अभिक्रिया, तीसरी अभिक्रिया है friedel craft abhikriya, चौथी है कैनिजारो अभिक्रिया और पांचवी राइमन टीमन अभिक्रिया, छठी है विलियमसन संश्लेषण अभिक्रिया और सातवीं सेंडमायर अभिक्रिया, आठवीं रोजेन मुंडन अभिक्रिया और नौवीं स्मिट अभिक्रिया और दसवीं है eldol sanghanan. ये ऐसी अभिक्रियाएं हैं जो लगातार रिपीट करती जा रही हैं, यानी कि प्रत्येक वर्ष एग्जामिनेशन में आती जा रही हैं। यानी कि 2016, 2016, 2017, 18, 19, 20, 22, ये लगातार इन सालों में ये अभिक्रियाएं पूछी गई हैं। यहां पर हमने 21 नहीं लिखा, क्यों? क्योंकि 2021 में एग्जाम ही नहीं हुए थे, पोस्टपोन हो गया था। तो यहां पर लगातार ये रिएक्शन पूछे जा रहे हैं और 2023 में भी आएगा, पूरा उम्मीद है। उम्मीद क्या, इसमें से तो जरूर आएगा। आप इसको तैयार करके जाएंगे तो जरूर आपको लाभ मिलेगा।
सबसे पहली अभिक्रिया अब हम पढ़ेंगे जो होगी क्या, वुर्ट्ज़ अभिक्रिया। वुर्ट्ज़ अभिक्रिया। हाँ तो दोस्तों ये रही पहली अभिक्रिया, वुर्ट्ज़ फिटिंग अभिक्रिया। वुर्ट्ज़ फिटिंग अभिक्रिया क्या है? बहुत ही इंपॉर्टेंट अभिक्रिया है एग्जामिनेशन की दृष्टि से। यहां पर एल्किल हैलाइड का एरिल हैलाइड से शुष्क ईथर में सोडियम के साथ संयोग करके एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन, एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन प्राप्त करने की अभिक्रिया वुर्ट्ज़ फिटिंग अभिक्रिया कहलाती है। वुर्ट्ज़ फिटिंग अभिक्रिया कहलाती है। तो यहां पर सबसे पहले हमें क्या करना, एल्किल हैलाइड लेना। एल्किल हैलाइड इसका मतलब है आरएक्स, जैसे कि मेथिल आयोडाइड, मेथिल आयोडाइड ये क्या होगा, तो सी एच थ्री आई, ये है मेथिल आयोडाइड। इसमें किसकी अभिक्रिया करवानी है, एरिल हैलाइड से। एरिल हैलाइड जैसे कि आयोडोबेंजीन, क्या चीज, तो आयोडोबेंजीन, ये है आयोडोबेंजीन, और किसके साथ, सोडियम के साथ, सोडियम के साथ। किसकी उपस्थिति में, शुष्क ईथर की उपस्थिति में, शुष्क ईथर की उपस्थिति में। सबसे आसान भाषा में बताएंगे तो शुष्क ईथर की उपस्थिति में जब मेथिल आयोडाइड की अभिक्रिया आयोडोबेंजीन से करवाते हैं तो हमें प्राप्त होगा टालुइन। ये कैसे, तो ये जो आयोडीन है ये सोडियम से कनेक्ट हो जाएगा, जुड़ जाएगा। यहां पर दो आयोडीन है तो ये माइनस लेकर के आता है तो दो प्लस भी चाहिए, इसीलिए टू एन ए हो जाएगा, ठीक है। और ये बना लेगा सोडियम आयोडाइड यानी कि टू एन ए आई। उसके बाद से यहां वाला बंध अधूरा और ये वाला बंध अधूरा, तो ये वाला जो है यहां से आकर के बेंजीन से लग जाएगा, बेंजीन से लग जाएगा। क्या चीज, तो सी एच थ्री, और इसी को बोलते हैं टालुइन, टालुइन। तो रिएक्शन समझ में आ गया होगा कि रिएक्शन क्या कह रहा है, और इसी अभिक्रिया को कहते हैं वुर्ट्ज़ फिटिंग अभिक्रिया। क्या कहा गया यहां पर, एल्किल हैलाइड का एरिल हैलाइड से शुष्क ईथर में सोडियम के साथ संयोग करके एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन प्राप्त करने की अभिक्रिया वुर्ट्ज़ फिटिंग अभिक्रिया कहलाती है। उदाहरण की बात करते हैं, मेथिल आयोडाइड का अभिक्रिया आयोडोबेंजीन और सोडियम के साथ करवाया गया तो टालुइन और सोडियम आयोडाइड प्राप्त हुआ, और इसी अभिक्रिया को कहते हैं वुर्ट्ज़ फिटिंग अभिक्रिया। हम उम्मीद करते हैं कि ये रिएक्शन समझ में आया होगा। अब हम दूसरे रिएक्शन की ओर चलते हैं जो है हैलोफॉर्म अभिक्रिया। दोस्तों अगली अभिक्रिया आती है हैलोफॉर्म अभिक्रिया, और यह एक नाम रिएक्शन है, और नेम रिएक्शन जितने भी आ जाते हैं वो अपने में इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। भाई हैलोफॉर्म अभिक्रिया होती क्या है, हैलोफॉर्म अभिक्रिया होती क्या है?
आपको देखना है यहाँ पर एथिल एल्कोहल, एसिटल्डिहाइड, एसीटोन तथा जिसमें ओन टू तथा आल टू लगा हो हैलोफॉर्म अभिक्रिया कहलाती है। मतलब कि जिसमें एल्कोहल लगा, एसिटल्डिहाइड लगा, एसीटोन लगा, सभी में ओन या आल, ओन या आल लगा हो, ऐसी ही अभिक्रियाओं को बोला जाता है हैलोफॉर्म अभिक्रियाएं। इसमें होता क्या है, जैसे एथेनॉल, तो इसके अंत में अल लगा हुआ है, तो ये कौन सी अभिक्रिया देगा, हैलोफॉर्म अभिक्रिया देगा। तो एथेनॉल की अभिक्रिया क्लोरीन और सोडियम हाइड्रोक्साइड से होती है, तो क्लोरोफॉर्म बनता है, इसके साथ साथ लवण, एसीटेट और जल भी बनता है। देखते हैं भाई रिएक्शन क्या है। एथेनॉल है, एथेनॉल, ये है एथेनॉल का सूत्र C H three C H two O H. ये क्या है, एथेनॉल। इसकी अभिक्रिया हो रही है क्लोरीन से, किससे, क्लोरीन से, C L two plus sodium hydroxide N A O H, और यहां पर बनता क्या है, क्लोरोफॉर्म। क्लोरोफॉर्म का सूत्र होता है सी एच सी एल फोर, ये है क्लोरोफॉर्म। एक लवण बनता है, वो कौन सा लवण है, तो N A C L, N A C L. और इसके साथ साथ इसमें बनता क्या है, बनता है H C O O N A, और इसी को बोलते हैं एसीटेट, और इसके साथ साथ बनता है एच टू ओ यानी कि जल। और इसी अभिक्रिया को कहते हैं हम क्या, हैलोफॉर्म अभिक्रिया। हैलोफॉर्म अभिक्रिया, इसको याद रखना जरूरी है क्योंकि इस पर भाई टिप्पणी लिखने के लिए आता है एग्जामिनेशन में, और प्रत्येक वर्ष पूछा जाता है। ऐसा नहीं है कि पिछले साल पूछ लिया तो इस साल नहीं पूछेगा, इस साल भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना कि पिछले साल यह था। आगे बढ़ते हैं, इसको हम बैलेंस कर लेते हैं क्योंकि ये बैलेंस है नहीं, और जो बैलेंस रिएक्शन नहीं होते हैं उस पर भी नंबर कट जाते हैं, तो बैलेंस करना जरूरी है। आगे बढ़ते हैं, यहां पर ध्यान देना कैसे बैलेंस करें। तो यहां पर देखते हैं सोडियम दो है और यहां पर एक ही है, इसका मतलब है कि ये बैलेंस नहीं है। यहां पर देखा जाए क्लोरीन एक है और यहाँ पे दो है, ये भी बैलेंस नहीं है। तो बैलेंस करने के लिए हम क्या करते हैं, इसमें सिक्स का गुणा करते हैं, इसमें चार का, और आगे बढ़ते हैं तो इसमें फाइव का और, और यहां पर हो जाएगा फाइव का। तो ये जो रिएक्शन हो जाता है बैलेंस हो जाता है। आगे अगली अभिक्रिया है friedel craft abhikriya. friedel craft abhikriya मतलब तीसरी रिएक्शन, तीसरा रिएक्शन है friedel craft abhikriya, और ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। friedel craft abhikriya होता क्या है समझा जाए। यहां पर निर्जल A L C L three की उपस्थिति में बेंजीन रिंग में विभिन्न यौगिकों जैसे मेथिल क्लोराइड का प्रवेश friedel craft abhikriya कहलाती है।
और इससे टालुइन बनता है। क्या बनता है? टालुइन बनता है। और बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, बहुत इंपॉर्टेंट। देखते हैं कैसे। बोल रहा है निर्जल AlCl3 की उपस्थिति में, भाई सबसे पहले हम क्या करते हैं, निर्जल AlCl3 रखते हैं। निर्जल AlCl3 की उपस्थिति में बेंजीन रिंग, ये है बेंजीन रिंग, बेंजीन रिंग, और यहां पर हम पता है कि जहां पे भी ज्वाइंट है कार्बन और हाइड्रोजन वहां पे है, ज्वाइंट पे कार्बन और हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन को हम यहां से निकाल लेते हैं। इसकी अभिक्रिया मेथिल क्लोराइड से करवाते हैं, मतलब कि CH3Cl इससे करवाते हैं, मेथिल क्लोराइड से। होता क्या है, ये जो है इससे जुड़ जाता है और बना लेता है HCl। भाई अब यहां पे बचा क्या, यहां पे बचा क्या, यहां पे बचा हुआ है यही ना, ये बंद तो हट गया हाइड्रोजन। अब यहां पर क्या करना कि ये CH3 को यहां पे रख देते हैं और इसी को हम लोग बोलते हैं टालुइन। क्या चीज है ये? टालुइन। तो यहां पर तीन रिएक्शन हमने कंप्लीट कर लिया है। आगे अगला चौथा रिएक्शन क्या है, तो कैनिजारो अभिक्रिया। अगली अभिक्रिया है कैनिजारो अभिक्रिया। दोस्तों यहां पर हमने तीन प्रकार की रासायनिक अभिक्रियाओं को बता रखा है और विभिन्न प्रकार के वीडियो के माध्यम से हमने कैनिजारो अभिक्रिया, राइमन टीमन अभिक्रिया, विलियमसन संश्लेषण अभिक्रिया, सेंडमायर अभिक्रिया, इन सभी अभिक्रियाओं के बारे में हमने बता रखा है। और यदि आपने उसे नहीं देखा है तो जरूर वीडियो में उसका लिंक मिल जाएगा या प्लेलिस्ट में आपको जाना है, वहां से आपको ये मिल जाएगा। या अपने से इन अभिक्रियाओं की प्रैक्टिस करनी है। प्रैक्टिस यदि आप करेंगे तो ये सारी रिएक्शन जो है, सारी अभिक्रियाएं जो है आपको याद हो जाएगा और यहीं से आपका 5 से 10 नंबर का काम बन जाएगा। ज्यादा कुछ करना नहीं है, आपको इतनी सारी अभिक्रियाओं का अभ्यास कर लेना है, रिवीजन कर लेना है। आप जो है यदि इतना कर लेते हैं तो 5 से 10 नंबर एग्जामिनेशन में आपको मिल जाएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में इसी तरह के नए-नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you, thanks for watching. जुड़े रहे Narayan Sir Classes के साथ।